Hello everyone, welcome to this video. So guys, क्या आप देश के सबसे top law school that is NLU Bangalore से 3 year law degree pursue करना चाहते हो और ये सोच रहे हो कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? Because NLU जो है ये तो 5 year law degree program offer करते हैं जनरली, तो क्या 3 year law degree देश के टॉप law स्कूल में से पॉसिबल है? तो जी हाँ गाइस, पॉसिबल है और इसके लिए आपको देना पड़ता है NLSAT एग्जामिनेशन। अगर आप 3 year LLB NLU Bangalore से करना चाहते हो तो इसके लिए NLU Bangalore एक सेपरेट एग्जामिनेशन कंडक्ट करता है जिसका नाम है national law school admission test, that is NLSAT examination. तो चलिए देखते हैं इस ENTRANCEEXAM के बारे में कि ये कैसे कंडक्ट होती है, पेपर पैटर्न क्या होता है और एक्सपेक्टेड डेट जो है ये क्या होता है इस एग्जाम का। तो गाइस, अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए और अगर आप मुंबई में ही रह रहे हो तो आप हमारी ब्रांचेस में विजिट कर सकते हो, जहां पे आपको एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट जो है डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। अदरवाइज आप नीचे दिए गए स्क्रीन के नंबर पे कॉल कर सकते हो। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि इस ENTRANCEEXAM के लिए कौन से स्टूडेंट्स अपीयर कर सकते हैं। तो गाइस, एलिजिबिलिटी जो है NLU Bangalore की तरफ से दी गई है कि मिनिमम जो है स्टूडेंट के पास बैचलर्स डिग्री होना चाहिए। किसी भी तरीके का कोर्स जो है ये मेंशन नहीं है, मतलब कोई स्ट्रीम मेंशन नहीं है कि आप कंपलसरी कोई पर्टिकुलर स्ट्रीम से होनी चाहिए। तो चाहे आप आर्ट, साइंस या फिर कॉमर्स बैकग्राउंड से हो और आपका अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है या फिर अगर आप अपने फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में हो तो आप एलिजिबल हो इस ENTRANCEEXAM के लिए। बट एक थोड़ी सी कंडीशन है, वो ये है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका ग्रेजुएशन में जो मार्क्स है ये 45% से ज्यादा होना चाहिए और अगर आप ओबीसी, एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका परसेंटेज 40% से ज्यादा होना चाहिए। कोई एज लिमिट नहीं है। अगर हो सकता है आपका ग्रेजुएशन बहुत टाइम पहले हुआ है, आप ऑलरेडी कोई और प्रोफेशन प्रैक्टिस कर रहे हो या फिर अगर आप ऑलरेडी जो है कोई और जॉब कर रहे हो और अब आपको law as a degree, as a career जो है परस्यू करना है तो भी आप कर सकते हो। Law as a degree pursue करने के लिए एज सच कोई भी एज लिमिट जो है ये नहीं है। टोटल सीट्स जो है गाइस ये बहुत कम है, सिर्फ 120 सीट्स है। तो ये बहुत ही कॉम्पिटिटिव ENTRANCEEXAM होता है बिकॉज ये देश के टॉप law स्कूल का ENTRANCEEXAM हो रहा है और वो भी 3 इयर्स LLB के लिए। तो पेपर पैटर्न समझते हैं कि कैसा होता है। एग्जाम जो है गाइस ये आपकी ऑफलाइन मोड में कंडक्ट होती है और ये पेपर जो है आपका रिटन एडमिशन टेस्ट का पेपर होगा जिसमें आपको टोटल 150 मिनट मिलेंगी। पूरा पेपर जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज में कंडक्ट होता है। अब पेपर में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये दो तरीकों के हैं, that is objective and subjective. Objective का मतलब होता है एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और सब्जेक्टिव का मतलब है कि आपको आंसर लिखना पड़ेगा।
एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चंस आपको पार्ट ए में जो है पूछे जाते हैं, जिसका वेटेज जो है होगा 75 मार्क्स का। बहुत इंपॉर्टेंट है एक चीज जो है आपको समझने के लिए कि जिस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, पेपर पैटर्न होती है, ये हमें क्लियरली पता होना चाहिए। काफी बार स्टूडेंट्स जो है कंफ्यूज हो जाते हैं पेपर पैटर्न को लेके, टॉपिक्स कौन से पढ़ने हैं, या फिर कभी-कभी ये भी होता है कि स्टूडेंट्स को वहां पे जाके सरप्राइज पता चलता है कि ये भी सब्जेक्ट होता है। तो ये गलती बिल्कुल मत करिएगा guys, because competitive entrance exam है तो पेपर पैटर्न पहले क्लियरली समझ लीजिए। बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सिर्फ दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। पार्ट ए जिसमें आपको एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 75 मार्क्स के लिए, और पार्ट बी जहां पे आपको आंसर्स लिखना होगा, मतलब कि सब्जेक्टिव सेक्शन। अब अगर हम देखें तो पार्ट ए में हर एक क्वेश्चन आपका एक मार्क कैरी करेगा, और अगर कोई भी आंसर आप गलत मार्क करते हो या फिर आंसर ही नहीं करते हो, मतलब इनकरेक्ट आंसर या फिर अनआंसर्ड क्वेश्चन है, तो आपके 0.25 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। मतलब सिर्फ सही आंसर के लिए आपको मार्क्स मिलते हैं। अगर कोई आंसर स्किप कर दिया, कोई आंसर आपने मार्क नहीं किया या गलत गया तो नेगेटिव मार्किंग है। ये थोड़ा अलग है, ये ध्यान दीजिएगा। Usually majority of the entrance exams में क्या होता है कि अगर आंसर गलत गया तो ही नेगेटिव मार्किंग है, अगर अटेम्प्ट नहीं किया है तो नहीं ही होता है नेगेटिव मार्किंग। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपको ध्यान में रखनी है। उसके अलावा अगर हम देखें पार्ट बी जो है जिसमें आपको सब्जेक्टिव सेक्शंस आते हैं, तो लीगल एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग से टोटल आपको 6 क्वेश्चंस आते हैं, 10 मार्क्स ईच एक क्वेश्चन कैरी करेगा। और फिर एक क्वेश्चन आपको आता है 15 मार्क्स का, जो आपका एनालिटिकल एबिलिटी जो है ये टेस्ट करेगा। अब पार्ट ए को डिटेल में समझ लेते हैं। एमसीक्यू क्वेश्चंस जो है आएंगे, हर एक क्वेश्चन एक मार्क कैरी करेगा। और फिर पार्ट ए का जो आपका मार्क्स होगा, नेगेटिव मार्किंग आने के बाद जो आपका स्कोर होगा, उसके बाद एक रैंक लिस्ट जो है ये प्रिपेयर करी जाती है पार्ट ए के बेसिस पे। उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स ही एलिजिबल होंगे पार्ट बी के लिए। आप पेपर जब अपीयर करोगे तब आपको दोनों पेपर एक साथ देने हैं, बट कुछ ही स्टूडेंट्स जो है जो पार्ट ए के लेवल को क्लियर करते हैं, सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स का पार्ट बी जो है ये चेक होगा। तो ये कैसे चेक होता है, एलिजिबिलिटी का बेसिस क्या है, क्या बोला गया है, पार्ट बी के जो आंसर शीट्स है ये इवेल्युएट किए जाएंगे वन इस टू फाइव के रेशियो पे on the basis of performance. मतलब हर एक सीट के लिए 5 कैंडिडेट को चुना जाएगा। अब यहाँ पे क्या होता है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज कि जो टॉप में आ रहे हैं स्टूडेंट सिर्फ वही ही क्वालिफाई होते हैं, बाकी सारे स्टूडेंट्स जो है ये क्वालिफाई नहीं होंगे।
ये ध्यान में रखिएगा। पार्ट बी जो आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का है, इसमें मैक्सिमम 75 मार्क्स आते हैं और पार्ट बी चेक होने के बाद फिर एक नया फ्रेश और फाइनल रैंक लिस्ट जो है ये बनेगा, जिसके बाद क्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस, क्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस का मतलब होता है दोनों का combined performance of part A and part B जो है ये कंसिडर करके एक फाइनल रैंक लिस्ट जो है ये डिक्लेयर करी जाएगी। और जिन स्टूडेंट्स का नाम इस फाइनल रैंक लिस्ट में आएगा, इन स्टूडेंट्स को एडमिशन जो है ये ऑफर किया जाएगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ऑफर जो किया जा रहा है इसमें भी कंडीशन जो है होगी। कंडीशन क्या है कि स्टूडेंट जो है he should have secured more than zero marks in both part A and part B. And दूसरा क्या बोला गया है, क्यूमुलेटिव जो परसेंटाइल है, मतलब दोनों का जो कंबाइंड परसेंटाइल है, it should be above seventy fifth percentile eligible candidates के लिए, अगर वो जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एंड अगर वो एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वो फोर्टिएथ परसेंटाइल से ज्यादा होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये ध्यान रखिएगा। सो इन शॉर्ट अगर आपको टॉप में रहना है तो आपकी प्रिपरेशन जो है ये बहुत ज्यादा अच्छी होनी चाहिए, बिकॉज आंसर्स जैसे आप लिखते हो और एमसीक्यूज भी इजी नहीं होते हैं, ऑप्शंस बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं, तो बहुत जरूरी है कि आपको सही तरीके का जो है कंटेंट रिसोर्सेज जो है आप उससे क्या कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो। बिकॉज जो आंसर्स आपको लिखने हैं, छह क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, दस मार्क के ईच होंगे। अब ये क्वेश्चंस जो है लीगल रीजनिंग में भी कैसे होंगे, ये प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और यहाँ पे prior knowledge of law is not expected, ये आपको एनएलयू बोलता है, बट एडिशनल नॉलेज जो है ये हमेशा हेल्पफुल होता है, बिकॉज आपको शॉर्ट आंसर लिखने हैं 300 टू 350 वर्ड्स में और ये बहुत ही एक्यूरेट होने चाहिए। जो क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, जहाँ पे आपको कोई लीगल प्रॉब्लम दी गई है, आप उसका सोल्यूशन दे रहे हो या आपका ओपिनियन मांगा जा रहा है, तो वो बहुत ही ज्यादा एप्ट होना चाहिए और इसमें आपके लीगल करंट अफेयर्स भी कवर होते हैं। और एक क्वेश्चन जो आपको 15 मार्क्स के लिए आएगा एनालिटिकल एबिलिटी से, इसके लिए आपको करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जहां पे आपको कोई तो इशू दिया जाएगा एंड आपका टेस्टिंग जो है उस इशू के बेसिस पे होगा। तो आपका जो आर्ग्यूमेंट्स है, जिस तरीके से आप आंसर लिखोगे, ये बहुत ज्यादा वेल रिटन होना चाहिए, वेल स्ट्रक्चर्ड होना चाहिए, मतलब कि आपको उस टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए लिखने से पहले। नॉलेज ऑफ लॉ एक्सपेक्टेड नहीं है, बट ऑफ कोर्स एक्सपेक्टेशंस जो है हमें उससे ज्यादा आगे बढ़ना होगा, बिकॉज ये हम टॉप लॉ स्कूल की बात कर रहे हैं। इसके लिए न्यूज़पेपर रीडिंग गाइस बहुत ही ज्यादा मस्ट है। अगर आप लोग न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हो तो फटाफट बिना कोई देरी के गाइस पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, बिकॉज जो लीगल जजमेंट्स आते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज, चाहे वो नेशनल हो या इंटरनेशनल हो, हमारे लिए क्या बन जाती है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है।
अब एक चीज याद रखिए, यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस साल जो 2024 का था, इस टाइम पे क्या हुआ था, एप्लीकेशन जो है 2024 की एग्जाम के लिए दिसंबर में एप्लीकेशंस आ गए थे और लास्ट डेट जो है वो था फरवरी। सेम 2025 के लिए एक्सपेक्टेड है कि जल्द ही जो है एप्लीकेशन का जो नोटिस है एक्सपेक्टेड है नवंबर एंड या दिसंबर के अराउंड आएगा। यूजुअली एग्जाम डेट जो है उसी नोटिफिकेशन में NLU Bangalore बता देता है, जहां पे यूजुअली जो जनरल कैटेगरी की फीस होती है वो है 2500 और S C, S T, O B C, I W S category की फीस है 2000 rupees. But again guys 2025 का अब तक फिलहाल कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि जैसे ही कोई भी ऑफिशियल अपडेट आती है NLSAT को लेके उसका डिटेल्ड वीडियो जो है आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। इस साल जो एकेडमिक ईयर था वो फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 को स्टार्ट हुआ था। तो सिमिलरली जब आप 2025 में एग्जाम दोगे आपका भी एकेडमिक ईयर जो है ये फर्स्ट ऑफ जुलाई से एक्सपेक्टेड होगा स्टार्ट होने के लिए। ये इस साल 2024 के जो स्टूडेंट्स हैं ये उनकी फीस थी। आप इस वीडियो को पॉज करके देख सकते हो जस्ट इन केस अगर आप क्यूरियस हो कि क्या फी स्ट्रक्चर होता है, बिकॉज हमेशा स्टूडेंट्स के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि फी स्ट्रक्चर जो है ये कितना होगा। So I displayed it this year का। नेक्स्ट ईयर के लिए गाइस, दैट इज आपके लिए 2025 के लिए इसमें चेंजेस भी हो सकते हैं। तो stay tuned with B EduCARE and ध्यान रखिए कि आपको जो प्रिपरेशन करनी है ये एक ऐसा कॉम्पिटिटिव ENTRANCEexam है जहां पे अगर इसको क्लियर करके आप NLU Bangalore जो है जाते हो गाइस, आपके लिए अपॉर्चुनिटीज बहुत बहुत ज्यादा जो है ओपन हो जाती है। देश के टॉप लॉ कॉलेज से अगर आप पास आउट हो रहे हो तो आप ऑटोमेटिकली जो है एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एलुमनाई बेस लेके आते हो, जहां पे जब आप लीगल प्रैक्टिस के लिए जाओगे तो आप उस कॉलेज से जा रहे हो जहां से जो स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ के आज के टाइम पे जजेस बने हैं, लीडिंग लॉयर्स हैं, top universities India and abroad में भी पढ़ाई कर रहे हैं, international organisations, public service, NGO, यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटीज जो है ये मिली है। बड़े-बड़े कॉर्पोरेट फर्म्स जो है NLU Bangalore में से रिक्रूट करते हैं। रिमेंबर, ये देश का टॉप लॉ स्कूल ऐसे ही नहीं बना है। तो अगर आप इस कॉलेज से पास आउट हो, डेफिनेटली आपका जो डिग्री है इसका जो वैल्यू है ये बढ़ जाता है। और यहाँ पे जो आप पढ़ाई करोगे इस 3 साल में आपका फाउंडेशन स्टोन जो है इतना ज्यादा स्ट्रांग होगा, बिकॉज इस 3 साल में आपको करियर का नॉलेज मिलेगा, टेम्परमेंट एंड स्किल मिलेंगी कि कैसे आप अपने करियर में और ज्यादा सक्सेसफुल बन सकते हो। सो बिना कोई देरी के गाइस फटाफट से NLSAT की प्रिपरेशन जो है ये स्टार्ट कर दो एंड बी EduCARE आपके साथ है। अगर आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए या फिर आप इन ब्रांचेस पे भी विजिट कर सकते हैं।
जहाँ पे आपको एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट जो है एग्जाम गाइडेंस मिल जाएगा। इसके अलावा लाइव लेक्चर्स भी अवेलेबल है, तो stay tuned with B EduCare for more such updates. And make sure करिए कि इस वीडियो को अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट से जाके लाइक कर दो, एंड अगर कोई डाउट आ रहा है तो आप हमें इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।